बिलास्पूर में हुई भारी बारिश का सुर से ज्यादा असर चंडिगण मनाली नैशनल हाईवे 205 पर देखने को मिल रहा है। मलवे के साथ सीधे कई फीट नीचे गहरी खाई में चला गया जिसमें कैंटे चाले की मोके पर ही मोथ हो गई वहीं जिला परशासन और कुलिस कर्मियों ने स्थानी ग्रामिनों के साथ मिलकर 3-4 घंटे तक रेस्क्यू चलाया। तब जाकर मिलतक चला का शब रामद हुआ। इस बात की जानकारी देते हुए विलासपुर के कारेकारी उपायूग बीने धिमान ने बताया कि मिलतक चला का नाम अजिंदर सिंग है जो की जिरकपुर का रहने वाला है। पिछले 24 घंटों में जो बरसात हुई है काफी हेवी रेनफाल यहां रिपोर्टेड है और उसकी बज़ा से जगा जगा प्राब्लम आई है। हर सब्डिविजन में काफी रूट्स बंद हो गए है। खासकर जो प्राब्लम आई है वो नैशल हाईवे 205 पे आई है। जहां पे लगवग 35 से ज़्यादा लोकेशन पे हैवी लैंड स्लाइड आया। और उसमें काफी लोग फसे बताये गए। लगवग 5000 के आसपास लोग इस पूरे स्ट्रेच में फसे हुए थे। जुनको सुबा छे वज़े से जब हमारा उपरेशन स्टार्ट हुआ। स्वारगाट से अलग से और बिलासपूर साइट से अलग से हमने स्टार्ट किया था। उसमें लगवग 8 जेसीवी जो है वो डिपलाइड थी। उसके साथ एक लूडर और जो भी एकुप्मेट रहता है पी डिवलडी का वो डिपलाइड रहा। चोटी गाड़ियों के लिए सारी बेवस्ता बहाल कर दी है। और बड़ी गाड़ियों के लिए कल दपहल तक बेवस्ता हमारी बहाल हो जाएगी। असेस्ट आठ से दस क्रूड का नुकसान जो है वो अगरिकल्चर, होटी कल्चर और रिवन्यू लोस जो है वो असेस्ट किया गया है। इसके अलावा पी डिवलडी का लगवग 12 क्रूड 80 लाग के असपास अभी का कैसेस्ट हैं जो के बढ़ भी सकता है। और उसके अलावा जो हमारे बाटर स्प्लाइ सूर्स इस हैं लगवग 30 के क्रीब डिस्टर्ब है उनको रिस्टर्वेशन का काम जारी है। बारह बाटर स्प्लाइ स्कीम्स रिस्टर्ब बताइग गई है। रोकफाल जगा जगा रिपोर्टेड है जैसे आज तो कल के लिए जो है वो हमने एजुकेशन इंसिचूशन जो डिस्टिक में है उनमें छुट्टी डिकलेर की है ताके जो सुरक्षा की दृष्टी से जो सभी जितने भी बच्चे स्कूल गोइंग है उनको जो है वो कोई प जो है वो इसका नाम अजंदर सिंग बताया गया है जो कि जरुपूर का निवासी रहाएं कि वांचल एक्सप्रेस के लिए विलासपूर से रिशू करवाकर की रिपोर्ट